Hello everyone and welcome back to my channel. आज हम लोग अध्याय दो, जिसका नाम है भोजन जरूरी है, के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पूरे भारतवर्ष में अलग-अलग तरह के खाद्य पदार्थ खाए जाते हैं। हमारा जो भारतवर्ष है वो बहुत ही विशाल है और इसमें कई क्षेत्र के लोग भी रहते हैं। तो अलग-अलग अगर आप क्षेत्र में जाते हैं तो वहाँ के लोग अलग-अलग खाद्य पदार्थ यानी खाने वाले चीज़ को खाते हैं। जैसे कि अगर हम दक्षिण भारत में चले जाएं तो वहाँ के लोग डोसा, इडली, सांभर ये सब खाना पसंद करते हैं। तो वहीं अगर गुजरात में चले जाएं तो वहाँ के लोग ढोकला, फाफड़ा ये सब खाना पसंद करते हैं। और अगर झारखंड की बात करें तो झारखंड के लोग ढुसका, छिलका रोटी, पीठा, मड़वा रोटी ये सब चीज़ खाना पसंद करते हैं। आमतौर पर हम जो भी भोजन करते हैं उसमें से एक अन्न ज़रूर रहता है। जैसे कि अगर हम सुबह में, ठीक है, सुबह में कुछ खाते हैं तो उसमें हमारा अन्न का बना हुआ यानी कि गेहूं से बना रोटी ज़रूर रहता है। अगर हम दोपहर में खाएंगे तो दोपहर में चावल का बना कुछ ज़रूर रहता है। तो एक अन्न से बना हुआ एक भोजन हम लोग एक व्यंजन ज़रूर ही अपने खाने में रखते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक सारणी दिया हुआ है। उस सारणी में बताया गया है कि अलग-अलग जो राज्य हैं उसमें के लोग जो हैं, वहाँ के लोग वह अलग-अलग खाद्य पदार्थ खाते हैं। जैसे कि अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार के लोग चावल खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। और अगर दाल की बात करें तो दाल में मूंग की दाल, मसूर की दाल, चना की दाल ये सब खाना पसंद करते हैं। और सब्जियां में जो भी मिल जाए, लेकिन वहाँ के लोग कद्दू, भिंडी ये सब ज़्यादा पसंद करते हैं और अन्य में अचार पापड़। ठीक उसी प्रकार से अगर हम झारखंड की बात करें तो झारखंड के लोग भी खाद्य पदार्थ में ज़्यादातर चावल ही खाना पसंद करते हैं। बिहार और झारखंड तो बहुत पहले 2000 के पहले एक ही था, फिर बाद में 2000 में उसको क्या हो गया, ये अलग-अलग कर दिया गया। और यहाँ पे दाल की बात करें तो यहाँ के लोग मूंग, मसूर, उड़द, अरहर की दाल, सभी दाल खाना पसंद करते हैं। और सब्जियाँ सीजनली, मतलब कि जो अलग-अलग मौसम में जिस प्रकार की सब्जी मिलती है लोग वहीं का वही सब्जी खाते हैं। और अन्य में यहाँ पे भी अचार और पापड़ होंगे। तो आपने देखा कि अलग-अलग राज्य में अलग-अलग प्रकार के खाद्य पदार्थ लोग खाना पसंद करते हैं। लेकिन ये जो अलग-अलग खाद्य पदार्थ खाते हैं तो ये सब खाने का अवसर तभी हो सकता है जब हमारा जो परिस्थितियां हैं वह सामान्य हो। मान लेते हैं कि अगर आप कहीं ऐसे जगह पे है जहाँ पे ये सब खाना मिल ही नहीं पा रहा है तो क्या आप उसको खा सकेंगे? नहीं खा पाएंगे। या अगर कहीं आप घूमने जाते हैं, कहीं आप यात्रा में हैं और वहाँ पे रास्ता में ये सब खाना उपलब्ध नहीं है, नहीं मिल पा रहा है, तो भी आप नहीं खा सकते।
कहीं रास्ता में आपको जिस प्रकार का खाना मिलेगा, जैसा व्यंजन मिलेगा, वैसा ही आपको खाना पड़ता है, क्योंकि आपको पेट भरना है तो पेट भरने के लिए जो आपको मिलेगा वो आपको खाना पड़ेगा। अब देखिए इस पाठ का टॉपिक क्या था, इस पाठ में दिया हुआ था भोजन जरूरी है, ठीक है। तो भोजन क्यों जरूरी है, तो यहाँ पे दिया हुआ है कि जो भोजन है वह शरीर को क्या करता है, ऊर्जा प्रदान करता है। तो ऊर्जा क्यों ज़रूरत है, हमारे शरीर के अंदर बहुत सारे जैविक प्रक्रम होते हैं, जैसे कि उत्सर्जन हो गया, सांस लेना, सांस छोड़ना जो है, ये सारा जो है जैविक प्रक्रम है जो कि हमेशा होते रहता है। तो ये सब चीज़ के लिए हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है और वह ऊर्जा हमें कहाँ से मिलेगा, तो वह ऊर्जा हमें भोजन से प्राप्त होता है। इसके साथ ही साथ हम जो भी भोजन करते हैं वो हमारा दिमाग में ये चलता है कि वह भोजन स्वादिष्ट हो, क्योंकि हमें स्वादिष्ट भोजन करना ज़्यादा पसंद होता है। कुछ कुछ ऐसे भी जैसे कोई त्यौहार वगैरह आता है तो हम लोग पकवान भी बनाकर खाते हैं, क्योंकि हमें पकवान भी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो भोजन की यह विविधता, जैसे हम समय समय पर तरह तरह के भोजन खाते हैं, और भोजन की यह विविधता भोजन के आवश्यक घटक हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, पोषक कहते हैं, अर्थात nutrients कहते हैं। अब देखते हैं पोषक कौन-कौन से हैं। मुख्य पोषक तत्व, हमारे भोजन में मुख्य पोषक कौन-कौन सा है, तो हमारे भोजन का जो मुख्य पोषक है वह है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन तथा खनिज लवण। इसके अतिरिक्त हमारे भोजन में रूक्षांश तथा जल भी शामिल हैं, जिनको हमारे शरीर को बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता होती है। अब देखिए यहाँ पे तो कुछ पोषक तत्व हम लोग देख लिए। अब हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा जो भी हम खाद्य पदार्थ खा रहे हैं उसमें किसमें कार्बोहाइड्रेट है, किसमें प्रोटीन है, तो किसमें वसा, किसमें विटामिन, किसमें खनिज लवण, ये सब चीज़ हम कैसे पता करते हैं। तो यहाँ पे कुछ क्रियाकलाप दिए हुए हैं जिसके जरिए हम जान सकते हैं कि किस किस भोजन में कौन-कौन से पोषक तत्व मौजूद हैं। तो चलिए पहला क्रियाकलाप देखते हैं। हमारे पास सामग्री में आलू का टुकड़ा है, ठीक है, और हमें पता करना है कि आलू का टुकड़ा में कौन सी पोषक तत्व होते हैं। तो हम एक आलू का टुकड़ा ले लेंगे और आयोडीन का घोल ले लेंगे। अब इसे कैसे करना है, एक प्लेट में आलू के छोटे टुकड़े लीजिए। एक प्लेट है उसमें आलू का यहाँ पे देखिए कुछ आलू के पीसेस किए हुए हैं, टुकड़े किए हुए हैं, उस टुकड़ा को यहाँ पे रख देते हैं। अब इसमें आयोडीन का कुछ घोल की कुछ बूंदें डालेंगे। अब ये जो आयोडीन का जो घोल होगा वो तनु विलयन होगा, और तनु विलयन को बनाने के लिए हम क्या करते हैं, एक ग्लास लेते हैं, ग्लास को आधा जल से भर देते हैं और पानी मतलब आधा पानी से भरने के बाद उसमें कुछ थोड़ा सा टिंचर आयोडीन मिला देते हैं।